अस्सलाम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर देखिए e-Shram card. ये जो होता है ना ई श्रम गवर्नमेंट ऑफ यहाँ पर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, इसकी तरफ से ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये जो है वो प्रोवाइड की जाती है e-Shram card. ये जो एक कार्ड होता है उस पर यूनिवर्सल आईडी आपको मिलती है। ये बारह अंकों की जो होती है ना यूनिवर्सल आईडी, वैसे आपको एक आईडी मिलती है जिसके द्वारा आपको जो गवर्नमेंट के फैसिलिटीज़ होते हैं वो प्रोवाइड होते हैं। और आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में जो अगर इस कार्ड को बना लेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में जो भी गवर्नमेंट के फैसिलिटीज़ होते हैं उसके द्वारा आपको यहाँ पर आपको जो भी अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट होती है वो आपको दी जाती है। तो आज की इस वीडियो में फुल डिटेल्स में बात करने वाले हैं कि e-Shram card को कैसे स्टेप बाय स्टेप बनाया जाए और कैसे उसको बनाकर डाउनलोड किया जाए मोबाइल से, वो भी हम मोबाइल से बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना की देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद पर ई श्रम की वेबसाइट पर, तो यहाँ पर मैं इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे। ये देखिए ये जो वेबसाइट है ना, यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर देखिए आपको रजिस्टर रजिस्टर और ई श्रम, तो यहाँ पर है ना, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप पहले यहाँ पर रजिस्टर कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको देखिए आधार कार्ड से अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा, ये यहाँ पर बता रहे आधार कार्ड से अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा तो आपको यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। आधार थ्रू ओटीपी वगैरह आता है ना, तो यहाँ पर से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो आपको सीएससी सेंटर या फिर नज़दीकी आपके जो भी किराना दुकान होंगी, अगर जो भी इस e-Shram card को बनाती होंगी, या फिर साइबर कैफ़े जाकर आपको इस फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। वो आपके फिंगर्स वगैरह लेते हैं और इसको फॉर्म को आपको फिल करा करा कर देते हैं। इस फॉर्म को फिल करने के बाद आपको जो सर्टिफिकेट आता है ना वो डाउनलोड वगैरह करके देते हैं। अगर आपके यहाँ पर मोबाइल नंबर, यहाँ पर आधार कार्ड और मोबाइल नंबर लिंक है आधार कार्ड से, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ये प्रोसेस आपको बता रहा हूँ। अगर आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको जाना है सीएससी सेंटर में, आपके जो नज़दीकी सीएससी सेंटर रहेंगे ना, वहाँ पर आपको जाकर इस फॉर्म को आपको फिल करवाना है उनसे। और फिल करवाने के बाद वो जो आपका सर्टिफिकेट बन के आएगा, e-Shram card जो बनकर आएगा, तो उसको आपको आपको प्रिंट आउट करा कर वो लोग दे देंगे। तो ये अप्लाई जो मैं बता रहा हूँ ये ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर सकते हैं। जो कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिसका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है वो। तो यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर डालना है जो आपके आधार कार्ड से लिंक है। तो मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको डालता हूँ। ये मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा है ना वो यहाँ पर फिल करेंगे। ये कैप्चा यहाँ पर फिल करने के बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। ये कैप्चा फिल करने के बाद ये देखिए यहाँ पर जो है ना इसमें, तो यहाँ पर देखिए you are a member of, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले समझने की बात ये है you are a member of यहाँ पर ई पी एफ ओ या फिर यहाँ पर देखिए ई एस आई सी। तो यही आप ई पी एफ ओ के अगर मेंबर होंगे या फिर ई, ई एस आई सी के मेंबर होंगे तो इसको अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ ये सिर्फ वही यहाँ पर ये जो महिला या फिर पुरुष अप्लाई कर सकते हैं जो लेब, लेबर कैंडिडेट में आते हैं, जैसे कि आप कोई बनिया हो या फिर कोई आप थैला लगाते हो या फिर आप किसी गवर्नमेंट क्षेत्र को छोड़ के दूसरे क्षेत्र में प्राइवेट सेक्टर में अगर आप काम करते हो तो इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी जैसे आप कोई भी नाई हो या फिर आप कोई भी दूध वाले हो, किराने वाले हो, अगर आप इनकम टैक्स पे नहीं करते हो तो ही इसको अप्लाई करेंगे। या फिर आप ट्यूशन टीचर हो या फिर आपका कोई दूसरा प्राइवेट सेक्टर में कोई काम कर रहे हो तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आप E E P F O E S I C तो इसके मेंबर नहीं होंगे तो यहाँ पर क्लिक करेंगे नो पर, ये जो है ना दोनों नो, तो इस पर पहले से टिक होगा, इसको आप कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे तो नो पर करेंगे। अगर आप इसके मेंबर होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, अगर मेंबर नहीं होंगे तो ही इसको अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए आप नो पर क्लिक करेंगे, नो पर रहने देंगे। और यहाँ पर देखिए सेंड ओ टी पी, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, तो वो ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल नंबर जो आपने अभी दिया है उसके ऊपर, तो वो ओ टी पी आने के बाद आपको फिल करना है। ये देखिए ओ टी पी डालने के बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आधार नंबर डालने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर आपको आपका आधार नंबर डालना होगा। फिर वो डालने के बाद उसके आधार कार्ड पर ओ टी पी आएगा तो वो भी फिल करना पड़ेगा। तो मैं आपको आधार कार्ड नंबर डाल के बता रहा हूँ। मैं यहाँ पर फिल कर चुका हूँ। यहाँ पर मैं इस, मैंने इसको ब्लर कर दिया है, ये सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। यहाँ पर देखिए टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर ये टर्म्स है ना उसको यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे, इसके ऊपर पहले से टिक रहेगा तो इसको आप कुछ कर, करेंगे नहीं। और यहाँ पर मेन समझने की बात आती है, ये जो तीन होते हैं ना ऑप्शन, यहाँ पर सबसे पहले फिंगरप्रिंट, अगर आपका आधार नंबर से मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो फिंगरप्रिंट सीएससी सेंटर वाले या फिर आपके साइबर कैफे आप ये फॉर्म फिल करेंगे तो वो लोग यहाँ पर फिंगरप्रिंट यहाँ पर आपका सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि आपका आधार नंबर से ये मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा इस वजह से। तो आप यहाँ पर ये फिंगरप्रिंट सेलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि आपका आधार नंबर से मोबाइल नंबर लिंक है, इसलिए आपको ओटीपी जैसा है ना तो वैसा ही रखना है। तो वो ओटीपी आएगा तो आपका काम हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर ये ओटीपी को कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है आपको। तो ये जो यहाँ पर जो कैप्चा आपको नज़र आ रहा है तो वो जैसा कैप्चा है वैसा आपको यहाँ पर फिल करना है। तो मैं आपको कैप्चा यहाँ पर फिल करने के बाद आगे का प्रोसेस बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए कैप्चा फिल कर लिया, यहाँ पर देखिए सबमिट है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है। सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका ओटीपी आएगा, जो आधार नंबर से मोबाइल नंबर लिंक रहेगा ना उसके ऊपर ओटीपी आएगा। तो वो ओटीपी जैसे ही आप फिल कर देते हैं तो आपको नेक्स्ट प्रोसेस पे आप जाएंगे। तो ओटीपी आ चुका है, तो मैं यहाँ पर आपको ओटीपी फिल करके बता रहा हूँ। ये ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर जो वैलिडेटेड है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ गया है। ये जो है ना, जिस भी मैंने अभी कार्ड जिनका भी बना रहा हो तो उनकी यहाँ पर डिटेल्स कुछ आ चुकी है। आधार नंबर से मैच होकर सबसे पहले उनका नेम नेम यहाँ पर आता है। नेम के बाद यहाँ पर बर्थ डेट, फिर उसके बाद जेंडर, एड्रेस, ये सब आपको उनका यहाँ पर आता है। तो ये एड्रेस यहाँ पर लोकेशन और फिर उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, पिन कोड, ये सब आपका आधार कार्ड से फैच होकर यहाँ पर आता है। तो ये टर्म्स है ना, इसको एक्सेप्ट यहाँ पर आप कर लेंगे। ये जो एक्सेप्ट होगा इसको कुछ छेड़खानी नहीं करेंगे, इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए ये जो ऑप्शन होता है ना, ये continue to enter other details, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको अदर डिटेल्स यहाँ पर डालने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर डालना है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर ये रजिस्टर का मोबाइल नंबर है आपका। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए इमरजेंसी नंबर अगर आपका कोई हो तो आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे इसमें ईमेल आईडी, तो ये है ईमेल आईडी। सबसे पहले आपको ईमेल आईडी सेलेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद मैरिटल स्टेटस, मैरिड है अनमैरिड है, वो सब यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो ये मैरिड है तो मैंने इसका इनका मैरिड सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर देखिए इनके फादर्स का नेम यहाँ पर फिल करेंगे, तो ये फादर्स नेम यहाँ पर जो ऑप्शन है तो वो फिल करेंगे। फिर उसके बाद कैटेगरी, तो अब सोशल कैटेगरी यहाँ पर मैं बताता हूँ, यहाँ पर इनकी जनरल है। फिर उसके बाद ब्लड ग्रुप, अगर आपको उनका मालूम होगा कि क्या है ब्लड ग्रुप तो ये यहाँ पर डालेंगे, जो भी रहेगा वो। फिर उसके बाद यहाँ पर ये यहाँ पर यहाँ पर समझने की बात है कि इसमें क्या डालेंगे। यहाँ पर देखिए ये अगर जो भी इसको अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी जिसका भी आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं या फिर खुद का कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप अगर फिजिकली हैंडीकैप वो स्टूडेंट होंगे या फिर वो वो महिला या फिर वो पुरुष होंगे जो इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर येस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। फिजिकली हैंडीकैप होंगे तो ही येस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। ओके, यहाँ पर यहाँ पर देखिए नीचे नॉमिनीज़, अब ये नॉमिनीज़ क्या होता है, तो नॉमिनी आपको यहाँ पर बैंक में भी आपको रखना पड़ता है कि अगर आप यहाँ पर आप आपके नॉमिनीज़ में किसी को रखेंगे तो आप आपकी डेथ हो जाती है या फिर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो जाती है तो आपको नॉमिनीज़ को ये पैसा आपका मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये नॉमिनीज़ का यहाँ पर नेम लिखेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर नॉमिनीज़ की बर्थ डेट लिखेंगे, जेंडर लिखेंगे, उसके साथ आपका क्या रिलेशन है वो लिखेंगे। वो सब लिखने के बाद यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू इसका ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो ये सब इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैं डाल के सेव एंड कंटिन्यू कर रहा हूँ। जो डिटेल्स है ना वो डाल दिए, यहाँ पर मैं सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने अभी नज़र आने वाला है। वो यहाँ पर आप सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद थोड़ा सा वेट कर लीजिए।
तो थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके सामने वो इंटरफेस नज़र आएंगे। ये देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको रजिस्टर रेसिडेंशियल यहाँ पर डिटेल्स डालने के बोल रहे हैं, कहाँ रहते हैं आप वो सब डिटेल्स यहाँ पर डालने बोल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको जो डिटेल्स डालनी है ना वो यहाँ पर आपकी करंट में क्या कहाँ रहते हैं वो डालनी है। उसके बाद परमानेंट में कहाँ रहते हैं वो नीचे डालेंगे, ये यहाँ पर ये परमानेंट में कहाँ रहते हैं वो। अगर आपका करंट और परमानेंट सेम होगा, अगर करंट में जहाँ रहते हैं वही आपका परमानेंट एड्रेस है तो इस पर सिलेक्ट करेंगे, अगर नहीं होगा तो इस पर अनटिक करेंगे इसको। ओके, तो यहाँ पर मेरा करंट अलग है, परमानेंट अलग है, तो यहाँ पर मैं अलग अलग सेलेक्ट करता हूँ। तो ये सब आपको यहाँ पर डालना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए होम, आपका यहाँ पर क्या यहाँ पर स्टेट है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा, ये सब आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सिलेक्ट करनी पड़ेगी। तो मैं आपको सिलेक्ट करके बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ये जो आपकी डिटेल्स है ना, यहाँ पर आपको स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, फिर उसके बाद यहाँ पर स्टेट स्पेसिफिक आईडी होंगी तो डालना है, कंपलसरी नहीं है। ये जो रेड टिक होते हैं ना वही आपको कंपलसरी होते हैं, ये जो रेड टिक होते हैं ये सब, तो ये कंपलसरी होते हैं, बाकी सब कंपलसरी नहीं है। ये यहाँ पर करंट एड्रेस जो आप करंट में रह रहे हैं वो एड्रेस डालना है। यहाँ पर हाउस नंबर ये होगा तो आप डालेंगे, ये कंपलसरी है, हाउस नंबर आपको डालना है। यहाँ पर लोकेशन, फिर उसके बाद यहाँ पर स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, फिर उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट जैसे कि तहसील होता है वो डालना है, फिर उसके बाद पिन कोड, यहाँ पर आपको पिन कोड डालना है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपकी जो करंट की लोकेशन होगी वो डालना है। फिर उसके बाद आपका परमानेंट एड्रेस जो होगा तो वो डालना है यहाँ पर नीचे इसके ऊपर। ये यहाँ पर टिक नहीं करना है अगर परमानेंट एड्रेस नहीं होगा, अगर परमानेंट एड्रेस सेम होगा तो यहाँ पर टिक करना है, नहीं तो इसको अनटिक करना है। तो इसके बाद यहाँ पर ये सेम डिटेल्स यहाँ पर आपको उसकी भी फिल करनी है। तो मैं आपकी फिल करके यहाँ पर फिल जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर देखिए सेव एंड कंटिन्यू इसका ऑप्शन है ना, इसके ऊपर क्लिक। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको ये जो डिटेल्स है यहाँ पर डालने हैं। ये जिस भी आप जिसका भी आप बना रहे हैं तो उनके एजुकेशन डिटेल्स यहाँ पर डालेंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालेंगे, वो कहाँ तक पढ़े वो। फिर उसके बाद यहाँ पर ये एजुकेशन का अगर सर्टिफिकेट होगा तो डालेंगे, नहीं तो ये मैंडेटरी नहीं है। जो रेड स्टार होते हैं वो यहाँ पर मैंडेटरी होते हैं, तो यहाँ पर आपको उसको डालना पड़ता है। फिर उसके बाद यहाँ पर उनकी एनुअल इनकम कितनी है फैमिली की वो डालेंगे। इनकम सर्टिफिकेट अगर होगा उनके पास तो डालेंगे, नहीं है तो कुछ यहाँ पर ज़रूरत नहीं उसकी डालने की, कोई मैंडेटरी नहीं है। ओके, ये सब डाल के यहाँ पर देखिए सेव एंड कंटिन्यू नीचे ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये जो है इसके ऊपर। तो यहाँ पर मैं ये सिर्फ डिटेल्स डाल के सेव एंड कंटिन्यू कर रहा हूँ। एक बात यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आपको जो इनकम डालनी है यहाँ पर मंथली डालनी है, यहाँ पर एनुअल इनकम नहीं डालनी है आपको, जो मंथ में कमाते हैं वो डालनी है यहाँ पर। ये जो मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ ये बिलो टेन थाउजेंड रुपीज़ है, क्योंकि यहाँ पर मैं जिस व्यक्ति का नाम बना रहा हूँ वो टेन थाउजेंड रुपीज़ से कम अर्न करते हैं यहाँ पर ये मंथ में, तो ये मंथली डालना है, यहाँ पर ये ईयरली नहीं डालना है। ये डालने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको देखिए प्राइमरी ऑक्यूपेशन यहाँ पर डालना है, फिर उसके बाद यहाँ पर जो वर्क एक्सपीरियंस है वो डालना है, फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए सेकेंडरी ऑक्यूपेशन, ये सेकेंडरी को या दूसरा काम करते हैं तो उसका ये ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट। फिर उसके बाद यहाँ पर जो यहाँ स्किल है उनके पास वो डालनी है, फिर उसके बाद स्किल अपग्रेडेड, तो ये यहाँ पर सिलेक्ट करके यहाँ पर डालना है। उसके बाद यहाँ पर ये सेव एंड कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक करना है। ये सब इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैं फिल कर रहा हूँ अभी। अब मैंने ये इन्फॉर्मेशन डाल दी, यहाँ पर मैं सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। ये सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नज़र आएगा। यहाँ पर आपको बैंक डिटेल्स डालने के लिए बोलेगा। सबसे पहले यहाँ पर जो आपको बैंक डिटेल्स डालनी है ना, सबसे पहले यहाँ पर ये यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट का नंबर, फिर उसके बाद कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर, फिर उसके बाद नीचे यहाँ पर बैंक अकाउंट होल्डर का नेम, फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए आईएफएससी कोड यहाँ पर से सर्च करेंगे, फिर उसके बाद बैंक नेम, ब्रांच नेम, ये सब आपको डालना है। ये डालने के बाद यहाँ पर आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। ये सब डाल के मैं आपको बताता हूँ अभी। ये दे आप ये जैसे ही आप ये इन्फॉर्मेशन फिल करके यहाँ पर ये सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो आपको प्रीव्यू दिखाया जाएगा आपका जो ये सब आपको प्रीव्यू यहाँ पर बराबर देख लेना है। पर्सनल डिटेल्स वगैरह आपकी, नॉमिनीज़ आपने ऐड किए, एड्रेस ऐड किया है, फिर उसके बाद क्वालिफिकेशन, फिर उसके बाद ये जो है ना बैंक डिटेल्स वगैरह आपको देख लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए ये टर्म्स को आपको एक्सेप्ट करना है। ये सब पढ़ के आप E S I, E S I C और ई पी एफ ओ के मेंबर नहीं होने चाहिए और आपकी आप इनकम पेयर नहीं होने चाहिए, यानी आप इनकम पे नहीं करते तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये भी ये आप पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए ये टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर ये सबमिट का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये जो इन्फॉर्मेशन डाली है उसमें कुछ एडिट करना है तो एडिट पर क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं, लॉगआउट पर क्लिक करके लॉगआउट भी हो सकता है अगर आपको फिल नहीं करना है ये फॉर्म तो। तो इसके बाद एडिट पर क्लिक करके एडिट भी आप कर सकते हैं और डायरेक्ट सबमिट भी कर सकते हैं। ये सब इन्फॉर्मेशन बराबर आप देख लेंगे। उसके बाद ये देखिए यहाँ पर अभी सबमिट पर क्लिक करेंगे, इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करते हैं वैसे ही देखिए अभी थोड़े टाइम बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये यू आई नंबर जनरेट हो चुका है और ये यहाँ पर यूनिवर्सल पास ये यहाँ पर जनरेट हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्रोसेस होता है यूनिवर्सल पास यहाँ पर जनरेट करने का, ये ई-श्रम कार्ड बनाने का। तो ये कार्ड है, यहाँ पर आप क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं या डाउनलोड करके इसको प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम डाउनलोड कर रहे हैं इसको, तो डाउनलोड करने के बाद इसकी प्रिंट आउट लेनी है। तो ये प्रोसेस होता है इसको बनाने के लिए। तो ये यहाँ पर देखिए आपको यू आई नंबर भी यहाँ पर मिल चुका है। तो ये जो आपका आधार कार्ड का नंबर होता है ना, उसी तरीके से ये नंबर होता है, लेकिन ये अलग नंबर होता है। इसके द्वारा आपको जो भी गवर्नमेंट के थ्रू आपको जो भी मिलने चाहिए मदद, वो यहाँ इसके द्वारा आपको मिलती है। तो ये प्रोसेस होता है इसको बनाने का। तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ।